Welcome to my channel. प्यारे बच्चों, आज हम शुरू करने जा रहे हैं class 10 की मैथमेटिक्स। बोले तो क्या बच्चों, Exercise 4.2। बोले तो क्या, गरम गरम जलेबियाँ। आपने तो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के बारे में जाना ही होगा। क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल क्या था बच्चों? क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल कौन से फॉर्म में होता था बच्चों? A x square plus b x plus c where a is not equal to zero. इसी को हम क्या कहते थे बच्चों? क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। तो मतलब क्या बनता है, a polynomial having degree 2 is called quadratic polynomial. उसका मैक्सिमम डिग्री कितना होना चाहिए? 2। तभी हम उसको क्या बोलेंगे बच्चों? Quadratic polynomial. इसमें देखो बच्चों, जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है ए, वो नेवर बी जीरो। अगर वो जीरो हो जाएगा तो बच्चों क्या होगा? देखो बच्चों, ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल नहीं होगा। क्या होगा बच्चों? लीनियर फॉर्म में चला जाएगा। समझे? देखो बच्चों, अगर इसी क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल को, ठीक है, a x square plus b x plus c, इसी को हम अगर जीरो के इक्वल रख दे, where a not equal to zero, तब हम इसको क्या कहेंगे बच्चों? Quadratic equations. समझे बच्चों? You have to mind one thing, the zeros of the quadratic polynomial x square plus b x plus c and the root of the quadratic equation ax square plus bx plus c equal to 0 are the same. समझे बच्चों, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का जीरो और क्वाड्रेटिक इक्वेशन का रूट का मतलब दोनों सेम ही बात होते हैं। समझे बच्चों? मान के चलो अगर क्वाड्रेटिक कोई इक्वेशन हो या पॉलिनोमियल, उसका कुछ मान के चलो ग्राफ कुछ इस तरह से होता है। जीरो का मतलब क्या होता है बच्चों? इस ग्राफ ने एक्स एक्सिस को कहाँ पे कट किया? देखो एक बार यहाँ पे कट किया है, एक बार यहाँ पे कट किया है, उसी को जीरो बोलते हैं। और रूट का मतलब भी वही होता है, मतलब उस ग्राफ ने एक्स एक्सिस को कहाँ पे कट किया, उस पॉइंट को हम क्या कहेंगे बच्चों? उसका रूट कहेंगे। क्वाड्रेटिक इक्वेशन का देखो बच्चों डिग्री कितना है? 2, तो इसका मैक्सिमम जीरो या मैक्सिमम रूट कितने होंगे बच्चों? 2। उससे लेस भी हो सकते हैं, लेकिन मैक्सिमम कितना? 2। ठीक है बच्चों, मैक्सिमम जीरो या रूट कितना होंगे? 2। इस पर आप गौर करना क्योंकि इसका डिग्री कितना है? 2। तो इस क्वाड्रेटिक जो इक्वेशन होते हैं ना, इसको हम आज क्या करेंगे? Factorisation method से इसको हम सोल्व करेंगे। इस मेथड से हम क्या करेंगे बच्चों, इसको सोल्व करेंगे। ठीक है, Exercise 4.2 का हम क्वेश्चन नंबर 1 कर रहे हैं। ठीक है, find the roots of the following quadratic equations by factorisation. हम क्या करेंगे बच्चों, factorisation method से इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन का क्या निकालेंगे? रूट। तो देखो बच्चों, हम इसके लिए क्या करेंगे, factorisation method में क्या करेंगे, एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट कितना है? 1, और कांस्टेंट टर्म कितना है? माइनस टेन। वन और माइनस टेन को मल्टीप्लाई करो। ठीक है बच्चों, वन इंटू माइनस टेन कितना होगा बच्चों? आंसर माइनस टेन निकल के आ जाएगा। अब हम उसको इस तरह से लिखेंगे, ए माइनस टेन हमने यहाँ पे लिख दिया, इसका जो मिडिल टर्म है माइनस थ्री, देखो बच्चों एक्स का कोएफिशिएंट क्या है? माइनस थ्री, उसको हमने यहाँ पे लिख दिया।
ठीक है बच्चों, अब हम इसे इस कदर करेंगे। देखो बच्चों, अगर मैंने टेन का फैक्टर लिया माइनस फाइव और टू, ठीक है बच्चों, फाइव टू जा टेन, ठीक है, माइनस है प्लस है माइनस, ठीक है बच्चों। अब देखो बच्चों, माइनस फाइव के साथ अगर टू में प्लस कर दूं तो आंसर कितना निकल के आएगा, माइनस थ्री। इस माइनस थ्री को मैं माइनस फाइव और टू से रिप्लेस करूंगा, ठीक है बच्चों, वेरी गुड। तो हम लिख सकते हैं बच्चों, देखो x square minus five x plus three है plus two x minus ten equal to zero. अब देखो बच्चों, ये पहले दोनों से मैं कॉमन लूँगा, ठीक है, x कॉमन आ जाएगा, x minus five, x common में चला गया। अब इन दोनों से क्या आएगा बच्चों, टू कॉमन आने से देखो यहाँ x, यहाँ माइनस का फाइव, फाइव टू जा टेन, माइनस है प्लस है माइनस, ठीक है बच्चों। अब देखो दोनों में क्या है बच्चों, x माइनस फाइव दोनों में कॉमन है, हमने x माइनस फाइव कॉमन ले लिया। यहाँ क्या है लेफ्ट आउट हुआ बच्चों, देखो x और प्लस का टू इक्वल टू जीरो। अब हम क्या करेंगे बच्चों, x माइनस फाइव को जीरो के इक्वेट रखेंगे, ठीक है बच्चों। तो यहाँ से x का वैल्यू क्या निकल के आता है, plus five. Similarly we can equate x plus two equal to zero. तो यहाँ से x का वैल्यू क्या निकल के आएगा बच्चों, x equal to minus two. तो हमें क्या निकालना बोला है बच्चों, देखो रूट्स, तो रूट्स क्या निकल गया है, फाइव और टू, these are the required roots, ठीक है बच्चों, रूट्स आर फाइव और माइनस का टू, समझे बच्चों, वेरी गुड। अब मूव करते हैं हम क्वेश्चन नंबर टू पे। एक्स स्क्वायर कोएफिशिएंट क्या है, टू है, कांस्टेंट टर्म क्या है, माइनस सिक्स। अब हम क्या करेंगे, टू और माइनस सिक्स को मल्टीप्लाई कर देंगे। टू और माइनस सिक्स मल्टीप्लाई करने से क्या होता है बच्चों, माइनस ट्वेल्व। और देखो मिडिल टर्म क्या है, एक्स का कोएफिशिएंट वन। अब देखो बच्चों, अगर मैं, ठीक है बच्चों, फोर के साथ माइनस थ्री अगर मल्टीप्लाई करूं तो कितना होगा, माइनस ट्वेल्व निकल के आ जाएगा, समझे बच्चों, वेरी गुड। और फोर से अगर माइनस थ्री को प्लस कर दो तो क्या होगा आंसर, वन होगा। तो मैं इसको प्लस एक्स को फोर माइनस थ्री से रिप्लेस करूंगा, टू एक्स स्क्वायर, देखो बच्चों ये फोर के साथ एक्स आ जाएगा और ये माइनस थ्री के साथ भी एक्स आ जाएगा, four x minus three x that means x minus six equal to zero. अब क्या करेंगे बच्चों, फर्स्ट दो से हम कॉमन लेंगे, ठीक है बच्चों, टू एक्स कॉमन पे आ जाएगा। देखो बच्चों एक्स प्लस टू कॉमन में टू एक्स एक्स आ गया, twice x into two four x, minus three यहाँ पे कॉमन पे आ जाएगा, ठीक है बच्चों, एक्स प्लस का टू, देखो बच्चों इक्वल टू जीरो, प्लस से माइनस से माइनस, ठीक है बच्चों, माइनस थ्री एक्स प्लस से माइनस से माइनस थ्री टू जा सिक्स, ठीक है बच्चों, बराबर है, वेरी गुड। अब देखो बच्चों अंदर में एक्स प्लस टू कॉमन में चला आया, लेफ्ट आउट हुआ क्या है, रिमेनिंग पार्ट क्या है, ट्वाइस एक्स माइनस का थ्री, ठीक है बच्चों, इक्वल टू जीरो। अब हम क्या करेंगे बच्चों, एक्स प्लस टू को जीरो के इक्वल रखेंगे, तो हमारा क्या निकल के आएगा बच्चों, आप देखो यहाँ पे X equal to minus 2. Similarly, we can put twice x minus 3 equal to 0. Therefore, twice x equal to 3. Then we can say that x equal to 3 by 2. Therefore, the required roots are क्या है बच्चों roots? Roots are minus 2 and 3 by 2. These are our required roots. समझे बच्चों? अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर 3। देखो बच्चों एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट क्या है रूट टू और कांस्टेंट टर्म क्या है five root two. Root two root two multiply करने से क्या होता है बच्चों टू, टू और फाइव मल्टीप्लाई कर दो फाइव टू जा टेन, मतलब यहाँ हमारा प्लस का टेन आएगा। ठीक है बच्चों, मिडिल टर्म क्या है बच्चों देखो सेवन, तो सेवन यहाँ पे आ जाएगा। देखो बच्चों फाइव टू जा टेन, फाइव टू जा टेन ये निकल के आएगा, फाइव के साथ टू प्लस कर दो सेवन यहाँ पे निकल के आ जाएगा। तो हम क्या करेंगे बच्चों, सेवन को हम क्या करेंगे फाइव और टू से रिप्लेस कर देंगे, मतलब क्या निकल के आएगा root two x square plus seven को हमने फाइव एक्स लिख दिया, फिर टू एक्स लिखा। देखो five x plus two x equal to seven x plus five root two equal to zero. तो अब पहले से हम पहले दोनों से हम क्या करेंगे बच्चों कॉमन ले लेंगे। ठीक है बच्चों, एक्स कॉमन आ जाएगा root two into x plus five. Second दोनों से क्या कॉमन आएगा देखो बच्चों यहाँ पे टू है यहाँ पे रूट टू है, तो छोटा सा रूट टू है, इन दोनों में छोटा क्या है रूट टू है, रूट टू है कॉमन आ गया, root two into x, root two root two multiply होकर टू हो जाएगा। ठीक है बच्चों, into x plus five equal to zero. अब देखो बच्चों दोनों में कॉमन क्या है root two x plus five दोनों में है। ठीक है, तो हम कॉमन क्या लेंगे root two x plus five, तो रिमेनिंग पार्ट क्या रहेगा बच्चों ए और ए, तो हम लिखेंगे x plus root two equal to zero. उसको हम क्या, अब देखो बच्चों इस टर्म को हम क्या करेंगे root two x plus five को इक्वल टू जीरो के साथ रख देंगे। तो यहाँ से क्या निकल के आएगा बच्चों root two x equal to minus five, therefore we can say that is, इसके बाद का पार्ट इधर लिखा मैंने, ठीक है बच्चों, x equal to minus five by root two. और देखो बच्चों इस पार्ट को हम किस तरह लिखेंगे x plus root two equal to zero, therefore, ठीक है बच्चों, therefore we can say that x equal to minus root two. तो हमारा रिक्वायर्ड जो रूट निकला वो क्या क्या निकला बच्चों, required roots are minus five divide by root two and minus root two, these are our क्या है बच्चों, these are our required roots. अब देखो बच्चों क्वेश्चन नंबर फोर क्या कहता है, two x square minus x plus one by eight equal to zero. अब देखो बच्चों हमारा जो कांस्टेंट टर्म है ना वन बाई एट के फॉर्म में दिया, मतलब फ्रैक्शन फॉर्म में, इसको हम क्या करेंगे बच्चों एलसीएम ले लेंगे, एलसीएम लेके हम एट को जीरो के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे। ठीक है बच्चों, अब देखो बच्चों हमने एट एलसीएम ले लिया, एलसीएम लेने से इसके नीचे कुछ नहीं मतलब वन है, वन से एट को एट टाइम्स एट टू जा सिक्सटीन एक्स स्क्वायर। सिमिलरली एक्स के नीचे कुछ नहीं है मतलब वन है, वन से एट को eight times eight into x eight x.
देखो बच्चों एट ने एट को कितने टाइम्स गया, one times, one into one again one equal to zero. अब नेक्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे, एट को जीरो के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे, sixteen x square minus eight x plus one equal to zero. तो हम कह सकते हैं देखो बच्चों सिक्सटीन एक्स स्क्वायर का जो कॉफिशिएंट है सिक्सटीन और कांस्टेंट टर्म जो वन है उन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है बच्चों। सिक्सटीन वन जा सिक्सटीन, इसको हमने यहाँ पे लिख दिया। अब देखो बच्चों मिडिल टर्म क्या है, एक्स का कॉफिशिएंट क्या है माइनस एट, माइनस एट को हमने यहाँ पे लिख दिया। अब हम क्या कर सकते हैं देखो बच्चों, हम सिक्सटीन का इस तरह से फैक्टर निकालेंगे, मतलब जो फैक्टर मल्टीप्लाई करने से सिक्सटीन भी हो जाए और माइनस एट भी निकल के आ जाए। देखो बच्चों माइनस फोर मैंने यहाँ पे लिया, माइनस फोर यहाँ पे लिया, फोर फोर जा सिक्सटीन, माइनस से माइनस से प्लस। देखो बच्चों माइनस का फोर एक्स माइनस का फोर एक्स, टोटल कितना होगा माइनस का एट एक्स, ये निकल के आ जाएगा, ठीक है। इसी को कहते हैं स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म, समझे बच्चों, very good. Sixteen x square minus four x minus four x plus one equal to zero. अब देखो बच्चों यहाँ से हमारा क्या होगा, फोर एक्स कॉमन आ जाएगा पहले दो से, ठीक है बच्चों। फोर एक्स कॉमन लेने से यहाँ क्या होगा, फोर एक्स, यहाँ रिमेनिंग पार्ट क्या हुआ, फोर एक्स यहाँ पे रह गया। देखो बच्चों फोर एक्स कॉमन पे आ चुका है तो यहाँ होगा वन। इसी तरह हम यहाँ पे क्या लेंगे, कॉमन माइनस का वन, माइनस का वन लेने से यहाँ फोर एक्स, यहाँ minus one equal to zero. देखो बच्चों माइनस है माइनस है प्लस, ठीक है बच्चों, वन इंटू वन वन। अब देखो बच्चों दोनों में four x minus one common है तो हम four x minus one common ले लेंगे, ठीक है, ये और ये कॉमन में आ गया, तो रह गया क्या बच्चों फोर एक्स माइनस वन, ए और ए, ठीक है बच्चों, equal to zero. Four x minus one को इक्वल टू जीरो रखेंगे तो यहाँ से देखो बच्चों four x equal to one, therefore we can say that x equal to one by four. Similarly we can write four x minus one equal to zero, so we can say that x equal to one by four. ठीक इसी तरह से दो रूट्स क्या होंगे बच्चों, roots are one by four comma one by four, these are our required roots. Are you getting my points? Very good. तो मूव करते हैं हम क्वेश्चन नंबर फाइव पे। एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट क्या है हंड्रेड और कांस्टेंट टर्म क्या है बच्चों वन, हंड्रेड इंटू वन हंड्रेड, ठीक, उसको हमने इस तरह से लिख दिया। जो एक्स का कॉफिशिएंट क्या है माइनस ट्वेंटी, इसको माइनस ट्वेंटी को हमने यहाँ पे लिख दिया। अब हम हंड्रेड का फैक्टर इस कदर निकालेंगे, दोनों का मल्टीप्लाई करने से हंड्रेड हो जाए और दोनों को प्लस माइनस करने से माइनस ट्वेंटी हो जाए, ठीक है बच्चों। अगर हमने माइनस टेन यहाँ पे लिया और माइनस टेन यहाँ पे लिया, ठीक है बच्चों, ten into ten hundred, minus seven से प्लस, और दोनों को देखो बच्चों माइनस टेन और माइनस टेन प्लस करने से कितना होता है माइनस ट्वेंटी, मतलब हम माइनस ट्वेंटी को माइनस टेन और माइनस टेन से रिप्लेस करेंगे, समझे बच्चों, वेरी गुड, समझने वाली बात यही है, ठीक है बच्चों। Hundred x square, twenty x को किस कदर लिखेंगे minus ten x minus ten x plus one equal to zero. तो इन दोनों में क्या कॉमन आएगा टेन, साथ ही साथ एक्स भी कॉमन आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे टेन एक्स, टेन टेन जा hundred, x into x x square minus one, ठीक है बच्चों, ten x into one ten x. अब देखो बच्चों माइनस वन अगर मैं कॉमन में ले लूँ तो यहाँ पे टेन एक्स हो जाएगा, माइनस है माइनस है प्लस, ठीक है बच्चों, ये वाला प्लस आ गया इक्वल टू जीरो। यहाँ मतलब कुछ कॉमन नहीं है, कुछ कॉमन नहीं होने का मतलब क्या होता है बच्चों, हमेशा वन कॉमन में रहता है। Are you getting my point? Very good. अब देखो बच्चों, टेन एक्स माइनस वन दोनों में है, कॉमन ले लिया, तो रिमेनिंग पार्ट्स क्या हुआ, ten x minus one equal to zero. Ten x minus one को हम इक्वल टू जीरो कर सकते हैं। यहाँ से हम कह सकते हैं ten x equal to one, therefore we can say that x equal to one by ten. Similarly we can write ten x minus one equal to zero. Similarly we can get the value of x is one by ten. दोनों एक ही है बच्चों, तो इसको सोल्व करने से रिजल्ट तो एक ही बन के आएगा, ठीक है बच्चों। तो हम कहेंगे द रिक्वायर्ड रूट्स आर क्या बच्चों, one by ten comma one by ten. Have you understood? Very good. तो मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पे। एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट क्या है, टू है। कांस्टेंट टर्म क्या है बच्चों, सिक्स, टू सिक्स जा ट्वेल्व, ठीक है बच्चों। इस ट्वेल्व को मैंने यहाँ पे लिख दिया। हमारा जो एक्स का कॉफिशिएंट है मिडिल टर्म, वो क्या है, माइनस सेवन। तो हम ट्वेल्व का अब इस कदर फैक्टर लेंगे ताकि उन दोनों का मल्टीप्लिकेशन क्या हो, ट्वेल्व, और उन दोनों का सम क्या हो, माइनस सेवन। देखो बच्चों, अगर मैंने माइनस फोर ले लिया और माइनस थ्री ले लिया तो क्या होगा बच्चों, फोर थ्री जा ट्वेल्व, माइनस में से प्लस ट्वेल्व निकल के आ गया। माइनस फोर और माइनस थ्री को अगर हम ऐड करेंगे इतना निकल के आएगा बच्चों, minus seven. Are you getting my point? Very good. तो बच्चों हम लिख सकते हैं two x square, seven x को हम क्या लिखेंगे बच्चों, माइनस फोर एक्स और minus three x, minus four x minus three x plus six equal to zero. तो पहले दो से हम कॉमन लेंगे, तो यहाँ से ट्वाइस एक्स कॉमन पे आ जाएगा, यहाँ एक्स रह जाएगा, यहाँ टू रह जाएगा, ठीक है बच्चों। Twice x into x two x square, two two जा फोर एक्स। यहाँ से क्या कॉमन आएगा बच्चों, थ्री, थ्री टू जा सिक्स है, ठीक है बच्चों। यहाँ से एक्स माइनस का टू इक्वल टू जीरो, देखो बच्चों माइनस सेवन से प्लस, ठीक है। अब देखो बच्चों एक्स माइनस टू हमने क्या किया, कॉमन में ले लिया, क्योंकि दोनों में एक्स माइनस टू कॉमन है, ठीक है बच्चों। रिमेनिंग पार्ट्स क्या है बच्चों, twice x minus three, x minus two को इक्वल टू जीरो रखेंगे तो एक्स का वैल्यू क्या निकल के आएगा, टू। इसी तरह ट्वाइस एक्स माइनस थ्री को इक्वल टू जीरो रखेंगे तो यहाँ से देखो बच्चों एक्स का वैल्यू क्या निकल के आएगा, twice x equal to three, therefore we can say that the value of x is three by two. The required roots are क्या है बच्चों, therefore the required roots are two and three by two, these are our required roots. मैं जितना दूर समझता हूँ इससे इजी मेथड दूसरा कोई नहीं होगा, तो आप प्लीज़ गौर करना और इस प्रॉब्लम को दर ब दर प्रैक्टिस करते रहना ताकि आपका कॉन्फिडेंस का लेवल हाई हो और आप खुद भी कर सको, ठीक है बच्चों। देखो बच्चों, आप प्लीज़ भूलना नहीं क्या, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर करना, ठीक है। Till the time, good bye.